तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा होगा कि एक तरफ तो एंटिटी 6060 जीरो ब्राइन को अपने साथ मिला के हीरो ब्राइन को खतम करने की प्लैनिंग कर चुका था लेकिन दूसरी तरफ हम लोगों के पास एक ही ऑप्शन था गौड ओफ एंटिटी और गईस पताने उसके पास कैसी कैसी पावर्स थी क्योंके वो इन सभी एंटिटी का गौड है लेकिन दिक्कत ये थी के गौड ओफ एंटिटी अपनी दुनिया से निकल कर हमारे वर्ल्ड म ही देते ताके उसकी काफी साल की तबस्या पूरी हो जाए और हम लोग गौड ओफ एंटिटी के लिए डाइमेड माइन कर रहे थे के इतने में के अंदर होगा लाला का फेक कलोन मुझे मारने के लिए आ जाता है लेकिन उसी टाइम वहाँ पे हीरो ब्राइन भी आ जाता है तो फाइनली गाईस हम लोगों को पहली सफलता तो मिल चुकी है क्योंकि हम लोगों ने होगा लाला के एक फेक बंदे को पकड़ लिया है और गाईस इस बंदे ने हम लोगों को सारी सचाई बता दी लेकिन यहर दूसरी तरफ हीरो ब्राइन और हम सभी ने मिलके दो दिन म आप लोग यकीन नहीं करोगे जस्ट टू डेस के अंदर हम लोगों ने एक हजार डायमेट भी माइन कर लिये और वो सारे के सारे डायमेट साम देंगे गौड ओफ एंटिटी को आप लोगों को तो पता है कि वो बंदा कितनी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि असल में वो इन सभी एंटिटी का गौड है और गाइस उसके पास इतनी पावर्स हैं कि अगर एंटिटी 606 की पूरी गैंग और हीरो ब्राइन भी उनके साथ मिल जाए तो गौड ओफ एंटिटी अकेले इन सब को खतम कर सकता है क्योंकि गाइस जब से जीरो ब्राइन अपने भाई हीरो ब्राइन को छोड़के एंटिटी 606 के साथ जा मिला तो तब से हीरो ब्राइन अंदर से तूट चुका था और हीरो ब्राइन अकेले तो इन सभी एंटिटी का मुकाबला नहीं कर सकता because वो लोग भी बहुत ज्यादा पावरफुल है और गईस आप लोगों को याद होगा कि जब second last episode में हम लोग God of Entity से उसकी दुन्या में मिलने गए थे तो उसने हमें कहा था कि जब तक मेरे पास 1000 diamond नहीं आएंगे तो मेरी तबस्या पूरी नहीं होगी जो मैंने काफी साल पहले शुरू करी थी अपने बेटे को बचाने के लिए इसलिए गईस इससे पहले के Entity 606 और Zero Brine अपने खतरनाक मिशन में सफल हो हमें कैसे भी करके God of Entity को अपने वर्ड में लाना होगा ताकि हम लोग Entity 606 की पूरी गैंग को मौत के घाट उतार पाएं और गैस आप लोगों को मैं एक बात बता दू कि इस बंदे ने हम लोगों के सामने होगा लाला और Entity 606 के जो राज खोले है ना उनको सुनकर तो भाई साब हमारे पैरों से जमीन किसक गई जब ये लास्ट एपिसोड में मुझे मारने आया था तो पहले तो मुझे ऐसा लगा कि ये सच में रेयल होगा लाला है लेकिन बाद में मुझे रेयलाईज हो गया था कि ये रेयल होगा लाला नहीं बलके उसका फेक कलोन है और गैस हीरो ब्राइन इसको मारने ही वाला था कि इसने अपनी जान की भीक मांगी और कहा कि तुम लोग मुझे माफ कर दो क्योंके इसमें मेरा कोई भी कसूर नहीं है बलके ये सारी प्लैनिंग होगा लला एंटिटी 606 और उसके भाई एंटिटी 303 और जीरो ब्राइन की है क्योंके वो लोग एक बहुती खतरनाक मिशन पूरा करना चाते हैं और गैस इस बंदे ने हम लोगों को बताया कि इस टाइम हीरो ब्राइन की जान बहुती खतरे में है क्योंके वो लोग माइन क्राफ्ट की दुन्या में जितने भी इंसान रहते हैं उन सब को मार के सारे एंटिटीस पैदा करना चाते हैं लेकिन फिलाल के लिए उन सब के रास्ते में एक ही रुकावट है और वो है हीरो ब्राइन इसलिए वो सब मिलके किसी भी टाइम हीरो ब्राइन के साथ कुछ भी कर सकते हैं क्योंके असल में जीरो ब्राइन अपने भाई हीरो ब्राइन की जगा लेना चाता है बापर बाप गई साम लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था कि ये लोग माइनक्राफ्ट के साथ कभी इतनी खतानाग करने का भी सोच सकते हैं हीरो ब्राइन सुन ली तुमने अपने भाई की काली सचाई याद करो मैंने तुम्हें उसी टाइम कहा था जब तुम अपने भाई जीरो ब्राइन को जिन्दा कर रहे थे मैंने तुम्हें कहा था कि तुम अपने भाई जीरो ब्राइन के अंदर होगा लला के भाई हूला लला को मार के उसका डियने मत लगाओ क्योंकि अगर Zero Brine ने जिन्दा होने के बाद तुम्हारा साथ नहीं दिया तो तुम सोच लो ये तुम्हारी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती होगी और अब देख लो के वो तुम्हारे साथ क्या कर रहा है ये क्या है बे बुक लगता है हीरो ब्राइन कुछ बोलना चाता है गाईस एक एक मिनिट इसको रीड करके देखते हैं मैं मानता हूँ कि ये मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती थी मुझे Zero Brine को चिंदा नहीं करन चाहिए था लेकिन तुम चिंदा मत करो मेरे जीते जी ये लोग इस मिशन में कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे उत्तिरी बॉपरी बॉप लेकिन कैसे हीरो ब्राइन ये सारी बातें कहने में अच्छी लगती है तुम अकेले उन सब का मुकाबला कैसे करोगे क्योंके अभी ब्राइन मैं सोच भी नहीं सकता कि तुम इतने बड़े मुर्क भी हो सकते हो तुमने कैसा क्यों करा तो गैस हीरो ब्राइन का कहना है कि इसके पेछे मेरी एक प्लैनिंग है मतलब अगर हीरो ब्राइन उस बंदे को अभी यहां के यहां मार देता तो उससे हमें कोई की भीक मांग रहा था जो होगा लाला का फेक क्लोन था उसने कहा कि तुम लोग मुझे मारो मत लेकिन तुम लोग मुझे जो भी कोगे मैं तुमारे लिए वो सारे काम करूंगा तो हीरो ब्राइन ने उसको कहा कि तुम चुक चौप हमारे आत्मी बनके उन सब के बीच में मतलब जैसे तुम पहले होगा लाला के लिए काम कर अरे एक मिनिट लगता है वहां पे कोई है हीरो ब्राइन क्या हुआ अरे ये तो एंटिटी सिक्स जीरो सिक्स और जीरो ब्राइन वो भी एक साथ यहां पे वाइस एक मिनिट लगता है ये लोग यहां पे कुछ कर हीरो ब्र लगता है गाईस यह जाने वाले हैं यहाँ पे और एक मिनिट भाई जीरो ब्राहिन की स्पीड तो देखो हीरो ब्राहिन गाईस समझ में नहीं आ लिए कि यह लोग आखिर यहाँ पे कर क्या रहे थे हीरो ब्राहिन डुको अभी भाई वो लोग कहीं वापस ना आ जाएं गाईस लगता है हीरो ब्राहिन अपनी पावर्स की मदद से देख रहा है कि वो लोग यहाँ पे कुछ कर तो नहीं रहे थे मतलब उनका जो मिशन है उसको पूरा हीरो ब्राहिन क्या हुआ कुछ मिला यहाँ पे ओ तो गाईस ही यहाँ पे रुके हुए थे क्योंकि ठंड ब हमारी एक केव है जहाँ पर हम लोगों ने लास्ट एपिसोड में माइनिंग करी थी और कैसे भी करके 1000 डाइमेट के मतलब डाइमेट हमने माइन करे थे तो अभी हम लोगों को वो डाइमेट सीधे सीधे लेके जाने हैं God of Entity की दुन्या में मतलब उसके वाल्ड में तो जै ले जीरो ब्राइन को के आखिर हीरो ब्राइन क्या चीज़ है तो फाइनली गाइस अभी तो हम फिलाल के लिए जंगल में पहुंच चुके हैं जहां पर हम लोगों ने जाइंट एलेक्स और जिन को छुपा रखा था क्योंकि किसी भी टाइम एक बहुती बड़ी वार हो सक एक काम करते हैं guys सबसे पहले तो इनको गिंती कर लेते हैं न फिफ्टी और फिफ्टी वन एंडरेड और पचास और पचास तू थूंड़ड पचास थृंडर पचास त्रींड पचास पशास पुरूर बॉन ताउस फाइनली गाइस, 1000 डाइमेड हमारे पास हो चुके हैं, तो अभी हीरो ब्राइन, लगता है गाइस जिन को कुछ बोलड आए, हीरो ब्राइन, यह डाइमेड मैं उठाऊंगा या तुम, तो गाइस हीरो ब्राइन कह रहा है कि तुम अपने इंवेंटरी के अंदर नीन सभी को रख लो, क्योंके मेरे पास और भी बहुत सारा समान है, एंटिटी 6006 को खतम करने का, तो पता नी गाइस, हीरो ब्राइन ने कौन कौन से वेपन्स अपने पास और पावर्स चुपा रखी है, जिन, देखो, तुम लोग यहां से बाहर मत निकलना, हम लोग बहुत जल्दी लोटेंगे, गौड ओफ एंटिटी को हमारी दुन्या में लाने के लिए हमें जाना होगा, और कान खोल के सुनलो के जब तक हम लोग वापस नहीं लोटें, तुम दोनों यहां से बाहर भूल के भी मत निकलना, तो ओके गाइस, लेकिन गाइस, मुझे एक बात समझ में नह अगर तो उसने जा के सारी सचाईना हमारे बारे में उनको बता दी, तो गेम उलट भी सकती है, और अगर तो हीरो ब्राइन के प्लैन के मताबिक वो उस बंदे ने हमारा साथ दिया, तो फिर क्या ही बड़िया बात होगी हम लोगों के लिए, लेकिन गाइस, आप लोगों क में सभी लोग बताना, और गैस प्लीज सभी लोग वीडियो को लाइक भी कर दो ताकि नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही जल्दी आए, और नेक्स्ट एपिसोड बीस मिनिट का होना चाहिए, या फिर तीस मिनिट का या फिर पंदरा मिनिट का कॉमेट में बताना तो फाइनली गाईस एक बार दुबारा से हम लोग गौड ओफ एंटिटी के वर्ल्ड में पहुंच चुके हैं, और आप लोग देख सकते हो कि एक बार दुबारा से हम सभी के वेपन्स और आर्मर गैब हो चुके हैं, क्योंकि इस वर्ल्ड में इस दुन्या में गौड अलाउन नहीं करता कि कोई भी यहां पर वेपन्स लेके आए, बाप रे बाप, भाई साब कितनी खतरनाक बंदा है ना, गौड ओफ एंटिटी, हम लोग हैं, जो लास्ट एपिसोड में तुमसे मिलने आये थे तुमारे पुराने दोस्त बाबाची के दोस्त, उत्तरी, डा क्या हुआ? से उठा लेना मैं सारे के सारे टाइमेट फटगाइस यहां पे रख लेता हूँ पूरे के पूरे 1000 टाइमेट हैं, ओके गॉड ओफ एंटिटी ये पूरे 1000 हैं, गिन लो इनको तो ओके गाइस, लगता है अभी इसकी तबस्या पूरी होगी और ये अभी चलेगा हम लोगों के वर्ल भाई सहब तिरी भाई क्या ही गज़ा बंदा है जब ये एंटेटी सिक्स जिरो सिक्स और जीरो व्राइन के सामने आएगा तो तब आप लोग देखना उनकी कैसे फटती है भाई इसकी सेना भी है और पतानी अभी इसका बेटा जिसके लिए ये तबस्या करवा रहे है उसको वो कितनी ज़्यादा खतरनाक होगा भाई ये डाइमेड उठाके चैस्ट भी तोड़ दी और ये एक मिनिट लगता है वहाँ पे कोई सीक्रेट बेस हो सकती है इसकी डार्क मॉब हमें वहाँ पे चलना चाहिए उसके पीछे ओके गाईस डार्क मॉब कह रहा है कि तुम लोग भूल के भी ये गलती मत करना उसके पीछे चाने की क्योंके वह खुदी वापस आएगा और अभी वह अपने बेटे को बताने गया होगा कि अब हम लोगों की तबस्या कतम होने वाली है जो काफी हजार साल पहले हम लोगों ने शुरू करी थी और गाइस डार्क मोब का कहना है कि एक तरह से ये चिला काट रहे थे और ऐसे लोग अक्सर ऐसे काम करते रहते हैं मतलब चिला काटने से वो अपने पावर्स को और ज़्यादा इंक्रीस करते हैं और ये तो भाई साब गॉड ओफ एंटिटी है मतलब सभी एंटिटीस का गॉड बस एक बार गाइस ये हम लोगों के साथ चलने के लिए राजी हो जाए उसके बाद आप लोग देखना के हम लोग चुन-चुन के फोड़ेंगे एंटिटी सिक्स जिरो सिक्स और उसके पूरी गैंग को और खास तोर पे जीरो ब्राइन मकार ओ लगता है वो वापस आ गया भाई साहब जीरो ब्राइन भाई क्या ही पावर इसे हैं गोड ओफ एंटिटी प्लीज हमारी मदद करो अब तो हमारे साथ चल एक मिनिट गैस उसने डार्क मोब को बुलाया अभी ये क्या करने वाला है भाई साहब लगता है ये डार्क मोब को कुछ बता रहा है अभे भाई कोई दिक्कत तो नहीं होगी हम लोगों से या फिर गोड ओफ एंटिटी हम लोगों के साथ ऐसा कुछ ओ डार्क मोब अरे ये तुमारे हाथ में बुक बाई साहब लगता है ताल में कुछ खाला है क्योंके डार्क मोब ने वो बुक हीरो ब्राइन को दिरीड करने के लिए जरूर कोई बड़ी बात होगी हीरो ब्राइन हीरो of entity की तरफ से थी और उसमें लिखा हुआ था कि मैंने तुम सब लोगों का future देख लिया है और मुझे दिखाई दिया कि तुम लोगों की एक और भी साथी है जिसका नाम है जाइंट एलेक्स और वही तुम्हारी सबसे बड़ी दुश्मन बनने जा रही है आने वाले टाइम म तुम्हारे दोस्त हीरो ब्राइन पर बहुती बड़ा संक टाने वाला है और ये सब होगा जाइंट एलेक्स की मदद से मतलब वो लोग जीरो ब्राइन की तरफ तुम्हारी इसपही जाइंट एलेक्स को भी अपने साथ मिला लेंगे और फिर अपनी powers की मदद से उसकी पहल इसे ने हम लोगों का मुझे तो बिल्कुल भी यकीन नहीं हो ला तुम इसको बोलो अगर ये बात सच है तो तुम हमें यहां पर करके दिखाओ मतलब जब तक हम लोग अपनी आँखों से नहीं देखेंगे हम लोग बलीव नहीं करेंगे क्योंके हीरो ब्राइन ऐसा भी हो सक अभी तक तो कुछ बिल्ना जाए उक तेरी अच 기अ के अबाई अज़ नहीं कि अज़ कि एाओढ़ माघ। झाल झाल जाइन्ट एलिक्स पहले की तरह बड़ी हो चुकी थी और पावरफुल भी और उन सब लोगों ने मिलके तुम में पकड़ लिया था अब ये पता ने के तुम जिन्दा थे या फिर मर चुके थे आने वाले फ्यूचर में और सबसे बड़ी बात के एंड में आके नल भी मुझे मार देता है भाई ये हम लोगों के साथ क्या होने व हैता है कोई भी उसको रोक नहीं सकता डार्क मोब प्लीज तुम जाके गॉड ओफ एंटिटी से एक बार पूछो कि क्या हम लोग इस फ्यूचर को रोक हो सकते हैं मतलब कोई ऐसा तरीका है एरो ब्राइन तुम रोको पीछ हटो भाई हम लोग सोच भी नहीं सकते के जीरो दे सकती है मतलब कितनी मुश्किल टाइम में उसने हर टाइम हमारी मदद करी है लेकिन वो हमारे साथ ऐसा कैसे हो लगता है गॉड ओफ एंटिटी ने डार्क मोग को कुछ दिया है ये क्या है बे 303 भाई ये तो कोई टैग लगता है मेरे को एरो ब्राइन ये देखो तो ग गॉड ओफ एंटिटी ने हम लोगों को का है कि तुम लोग चिंता मत करो बस फिलाल के लिए तुम लोगों को एक ही काम करना है तो तुम्हें कैसे भी करके एंडिटी 606 की बेस में गुसना है और वहाँ पर तुम्हें रेड कलर का एक लावा मिलेगा और उस लावे के मेरी तबस्या पूरी हो जाएगी मतलब गॉड ओफ एंटिटी का कहना है कि एक ऐसी रात आएगी उस रात में जो मून होगा ना वो पूरा बलडी हो जाएगा मतलब रेड कलर का हो जाएगा और उस रात जाके हमारी तबस्या खताम होगी और हमारे पास और भी खतरनाक वा पाएं नहीं तो वो दरिंदे माइनक्राफ्ट को भसम कर देंगे।